Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. आज के इस एपिसोड में हम समझने की कोशिश करेंगे Class 9 hindi की वर्कशीट नंबर 68 यानी कार्यपत्रक संख्या 68 को। आज की इस वर्कशीट में हम रसखान जी द्वारा रचित एक और सवैया है उसको समझने की कोशिश करने वाले हैं। इस सवैये में रसखान जी ब्रजभूमि के प्रति अपने प्यार, अपने लगाव को व्यक्त करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, यह हमारी वर्कशीट नंबर 68 यानी कार्यपत्रक संख्या 68 रहेगा। हमारा विषय हिंदी है, जिसमें हम रसखान जी द्वारा रचित एक और सवैया है उसको समझने की कोशिश करेंगे। आज की दिनांक रहेगी 16 December 2020। रसखान जी के जीवन की बात करें तो उनका जन्म 1548 में हुआ, ऐसा माना जाता है कि उनका मूल नाम सैयद इब्राहिम था, यानी उनका जन्म हुआ था 1548 में और उनके नाम के विषय में ये कहा जाता है कि उनका मूल नाम वो सैयद इब्राहिम था और वो दिल्ली के आसपास के रहने वाले थे। कृष्ण भक्ति ने उन्हें ऐसा मुग्ध किया कि गोस्वामी विट्ठलनाथ से उन्होंने दीक्षा ली और ब्रजभूमि में जाकर बस गए और वहीं के होकर के रह गए। सन 1628 के लगभग उनकी मृत्यु हुई। पिछली वर्कशीट 65 जो हमारी थी, 65 जो वर्कशीट थी, उसमें हमने जाना था कि रसखान जी ने कृष्ण और कृष्ण भूमि के प्रति अपना समर्पण भाव व्यक्त किया था कि वो हर हाल में किसी भी तरह से ब्रजभूमि है उससे दूर नहीं होना चाहते और वो किसी भी जन्म में रस वहीं पर ब्रजभूमि में ही जन्म लेना चाहते हैं, चाहे वो जन्म किसी भी रूप में हो। आज हम दूसरा सवैया है उसमें हम पढ़ेंगे और इसमें हम समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे रसखान जी ब्रजभूमि से अपने लगाव के कारण सब कुछ त्यागने के लिए तैयार हैं। या लकुटी अरु कामरिया पर राज तिहूं पुर को तजी डारूं। लकुटी होता है यहाँ पर जो लाठी की बात की गई है और कामरिया है कंबल और तिहूं का मतलब होता है तीनों। यहाँ पर रसखान जी कहते हैं कि यहाँ ग्वालों की, श्री कृष्ण की इस लाठी और कंबल के लिए वो तीनों लोकों के राज को छोड़ने के लिए तैयार बैठे हैं कि अगर उन्हें ये ग्वालों की लाठी मिल जाए, यहाँ का कंबल मिल जाए, तो मैं तीनों लोकों का राजपाट है वो छोड़ने के लिए तैयार बैठा हूँ। आठों सिद्धि नौ निधि के सुख नंद की गाय चराई बिसारूं, कि मैं नंद की इन गायों को चराने के लिए, नंद जहाँ पर गायें चराया करते थे उस ब्रजभूमि में रहने के लिए, वहाँ पर दोबारा आने के लिए आठों सिद्धि और नौ निधि के सुख को त्यागने के लिए भी तैयार बैठा हूँ। रसखान कबो इन आखिन सो ब्रज के वन बाग तड़ाग निहारूं। यहाँ पे तड़ाग का अर्थ है तालाब। कि रसखान जी कहते हैं कि मैं अपनी आंखों से पूरे जीवन भर यहाँ ब्रजभूमि के वन, यहाँ के बाग बगीचे, यहाँ के तालाब को निहारना चाहता हूँ, क्योंकि इनको निहारने से परम सुख मिलता है हमें।
कोटिक एक कलधोत के दाम, करेल के कुंजन ऊपर वारों। कोटि का अर्थ होता है करोड़ों और कलधोत के धाम धाम है महल और कलधोत होता है सोने की महल। कोटि के कलधोत के धाम करेल के कुंजन ऊपर वारों कि मैं करोड़ों सोनों के महल हैं वो यहाँ की कंटीली झाड़ियों के लिए त्याग करने के लिए भी तैयार हूँ। यानी यहाँ पर किसी भी प्रकार से जो रसखान जी है वो ब्रजभूमि से जुड़ना चाहते हैं। इसीलिए यहाँ की जो लाठी है, ग्वालों की लाठी है, कंबल के लिए वो तीनों लोगों के राज को छोड़ने के लिए तैयार है। ऐसे ही जो नंद लाला की ब्रजभूमि है, यहाँ पर गायें चराने के लिए वो आठ सिद्धि और नौ निधि के सुख को छोड़ने के लिए तैयार है, क्योंकि वो चाहते हैं कि वो जीवन भर यहाँ के वन, बाग, तालाब को निहारते रहें। और अंत में वो कहते हैं कि यहाँ की कंटीली झाड़ियों के लिए मैं सोने से बने हुए करोड़ों जो करोड़ों महल है उनको छोड़ने के लिए, त्याग करने के लिए भी तैयार हूँ। तो ये था हमारा आज का सवैया। अब हम प्रश्नोत्तर की तरफ बढ़ते हैं। आज की इस वर्कशीट में चार आसान से प्रश्न दिए गए। पहला जो प्रश्न दिया गया कि ब्रजभूमि में बसने के लिए रसखान जी क्या-क्या त्यागने को तैयार है, लिखिए। तो ब्रजभूमि में बसने के लिए रसखान जी तीनों लोकों के सुख, आठों सिद्धियों, नौ निधियों और करोड़ों सोने के महलों को निछावर करने के लिए तैयार हैं। उसके बाद दूसरा प्रश्न दिया गया कि प्रस्तुत सवैये में रसखान जी ने अपनी ब्रजभूमि के प्रति अपना प्रेम अभिव्यक्त किया है। इसी प्रकार आप अपने परिवार के प्रति अपने विचारों को लिखिए कि आप अपने परिवार से कैसे प्रेम करते हो, आपके लिए आपके परिवार का क्या महत्व है। तो यहाँ पर मैंने कुछ पंक्तियाँ लिखी है काव्य की, क्योंकि सवैया है वो काव्य है तो मैंने काव्य में ही व्यक्त किया है। परिवार सदा उम्मीदों को ऊंची उड़ान दे देते हैं, परिवार सदा उम्मीदों को ऊंची उड़ान दे देते हैं, जीवन में हर मुसीबत का समाधान दे देते हैं। परिवार प्यास में गंगा यमुना की धार बना करते हैं, बीच भंवर में नाव, बीच भंवर में नाव फंसे तो ये पतवार बना करते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपना परिवार के प्रति जो लगाव है वो व्यक्त किया है। आप अपने शब्दों में भी लिख सकते हो, अन्यथा आप इन पंक्तियों को प्रयोग कर सकते हो। इसके साथ साथ आप अपने प्यार से कितना, अपने परिवार से कितना प्यार करते हैं ये आप कमेंट करके भी मुझे ज़रूर बताइएगा। अब हम तीसरे प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा जो प्रश्न दिया गया कि जिस पंक्ति में कवि रसखान जी का नाम आया उस पंक्ति को लिखिए। तो यहाँ पर जो पंक्ति है तीसरी पंक्ति, उसमें रसखान जी का नाम आया, रसखान कबों इन आँखिन सो ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारो। यहाँ पर इन पंक्तियों में कहा गया है कि रसखान जी जीवन भर ब्रजभूमि के वन, बाग और तालाब को निहारते रहना चाहते हैं। उसके बाद चौथा प्रश्न दिया गया इस सवैये को पढ़कर आपको निम्नलिखित शब्दों के क्या अर्थ समझ में आए, उन अर्थों को लिखना हमें कुछ शब्द दिए गए। तो पहला जो शब्द दिया गया लकुटी दिया गया है, इसका अर्थ होता है लाठी। कामरिया का अर्थ है कंबल, तीहू का अर्थ है तीनों, तड़ांग का अर्थ है तालाब, कोटिक करोड़ों, कलधोत का अर्थ है सोने के। उसके बाद कुछ और शब्द भी दिए गए। कुंजन, कुंजन का अर्थ है उपवन या वृक्षों का समूह जिसे हम कुंजन कहेंगे, और करील का अर्थ होता है कांटेदार झाड़ियाँ। तो ये थी हमारी आज की आसान सी वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ आपके सभी प्रश्नों के उत्तर मिल गए होंगे और आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.